हाय फ्रेंड्स, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel nursery knowledge. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ grasses प्लांट्स के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, fountan grass है। fountan grass का यूज़ जो होता है वो गार्डन में लगाने के लिए किया जाता है या ये प्लांट्स रोड साइड लगता है। इस प्लांट्स की ख़ास बात यह होती है, दिखने में ये फाउंटेन टाइप होता है। जैसे जैसे ये बढ़ता है इसकी शेप जो है फाउंटेन टाइप होती चली जाती है। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है, इसको बहुत ज़्यादा लोग लगाना पसंद करते हैं और ये बहुत ही सस्ता भी होता है, इसलिए लोग इसको और भी ज़्यादा लगाते हैं। दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं पैनासीटम ग्रास के बारे में। वो भी इसी की फैमिली की होती है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पैनासीटम ग्रास है, ये भी इसी की फैमिली की होती है। इसको पैनासीटम के नाम से जाना जाता है। यह दिखने में ग्रीन कलर की होती है और इस पर भी वाइट कलर की फ्लावर्स फ्लावर्स निकलती है। जैसा कि आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये पैनासीटम ग्रास है। इसको भी लोग ज़्यादातर गार्डन में लगाते हैं या रोड साइड लगाया जाता है। ये भी दिखने में बहुत ही खूबसूरत होती है, इसका भी फाउंटेन टाइप बन जाता है। ये दोनों एक ही फैमिली की grasses होती हैं और बेहद ही खूबसूरत होती हैं। ये बहुत ही ज़्यादा गार्डनों में लगाई जाती हैं। इसके अलावा काफ़ी सारी ऐसी grasses होती हैं जो कि गार्डन की खूबसूरती में चार चांद लगा देती हैं, लेकिन आज की वीडियो में सिर्फ तीन ही grasses के बारे में हम बात करेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं एस्पारा मैरी या एस्पा एस्पारागस। ये तीन चार वैरायटी होती हैं एस्पारा की, एस्पारा मैरी, एस्पारागस स्प्रेंगी। ये जो आप आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एस्पारागस स्प्रेंगी है। ये ग्रीन वॉल में भी लगाई जाती है और इसको गार्डन में भी लगाया जाता है। ये हैंगिंग बास्केट में भी लगाई जाती है। हैंगिंग बास्केट में काफ़ी ज़्यादा हैंग हो जाती है और ये दिखने में बहुत ही खूबसूरत होती है। डार्क ग्रीन इसका कलर होता है। जितनी ज़्यादा आप इसको धूप में रखोगे इसका कलर उतना ही ज़्यादा ग्रीन होता हुआ आपको दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स, जुड़े रहिए मेरे यूट्यूब चैनल nursery knowledge से। मैं मिलूँगा आपको एक और इसी तरह की वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा।